अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अब्दुल Khaliq आपकी खिदमत में हाज़िर है। दोस्तों, कल सिकंदर अली जतोई, जो कि पेटे अलिफ़ के हेड हैं, प्राइमरी स्कूल टीचर्स पीएसटीज़ जितने भी हैं, उनका एक, उनकी एक पार्टी है जो उनके हुकूक के लिए लड़ती है और उस पार्टी ने कल जिनका हेड सिकंदर अली जतोई हैं सखर में, सिकंदर अली जतोई जो एम्प्लॉइज़ है उनकी भी यूनियंस होती हैं। तो सिकंदर अली जतोई साहब जो हैं वो पीएसटी के यूनियन के हेड हैं हेड हैं सखर रीजन के। तो सिकंदर अली जतोई ने सखर हाई कोर्ट में केस किया था कि जितने भी पीएसटीज़ हैं सिंध से, उनसे जो है वो नाइंसाफ़ी की जा रही है, क्योंकि रिक्रूटमेंट Policy जो है उसमें ये लिखा हुआ है कि 50 परसेंट जो पीएसटी हैं उनको प्रमोट किया जाएगा as a JEST और 50 परसेंट जे ई एस टीज़ पर जो है वो अपॉइंटमेंट होगी। तो इस वक्त मेरे सामने है रिक्रूटमेंट Policy 2021, उसमें कहीं भी इस तरह नहीं लिखा हुआ कि जो जे ई एस टीज़ हैं उनकी 50 परसेंट इनिशियल अपॉइंटमेंट जो है वो टेस्ट के थ्रू की जाएगी और 50 परसेंट पी एस टीज़ को जे ई एस टी किया जाएगा। इस तरह की कोई चीज़ जो है वो यहाँ पे मेंशन नहीं है। ये आप देखें कि जो नई Policy है उसमें P S T J E S T हो भी नहीं सकता, क्योंकि ये क्या लिखा है इधर आप खुद देख लें। PST shall remain in primary school throughout their service, वो प्राइमरी स्कूल में ही रहेंगे अपने पूरे सर्विस में। Therefore service structure may be created for career progression of PSTs instead of allowing them promotion to the post of JESTs, HSTs, SSTs. यहाँ पे कहा जा रहा है कि इस तरह का सर्विस स्ट्रक्चर बनाएं कि पीएसटी कभी भी जेईएसटी न बने, एचएसटी न बने, एसएसटी न बने, वो अपने पूरे करियर में पीएसटी ही रहेगा। बाकी ये है कि प्राइमरी टीचर से वो सीनियर प्राइमरी टीचर बन सकते हैं, वो हेड प्राइमरी टीचर बन सकते हैं, उनको सत्रहवां स्केल भी मिल सकता है, यहाँ तक कि वो उन्नीसवें स्केल तक भी जाएंगे, लेकिन उनके जो नाम है वो पीएसटी ही रहेगा, उनका जो नॉमेनक्लेचर है वो पीएसटी ही रहेगा, वो आगे JST, HST, SST नहीं बनेगा। तो जो पेटे अलिफ है उनको इस चीज़ पर एतराज़ है कि ये जो है वो दुरुस्त नहीं है। 50 परसेंट जो है वो हमें जे ई एस टी की पोस्ट हमें दी जाएँ और कुछ एच एस टी की सीट भी हमें दी जाएँ, ताकि जो पीएसटी है वो अपनी पूरी ज़िंदगी as a P S T न गुजारे, वो अपर क्लासेस भी ले। तो ये Policy में वाज़ेह लिखा है। उम्मीद ये है कि जो जे ई एस टीज़ हैं उनका जो उनके वैकेंसीज़ हैं वो डिक्रीज़ नहीं होंगी, क्योंकि जो रिक्रूटमेंट Policy 2021 है उसमें वाज़ेह लिखा हुआ है कि जो पीएसटी टीचर हैं वो अपनी पूरी ज़िंदगी पीएसटी ही रहेंगे, उनको स्केल जो है वो हो सकता है उनका बढ़ जाए और वो वो यानी बढ़ेगा, लेकिन उनकी जो पीएसटी है वो पीएसटी ही रहेंगे।
तो उम्मीद है कि टेंथ फरवरी पर आपको गुड न्यूज़ मिलेगा और आपकी जो वैकेंसीज़ हैं जितनी खाली हैं पूरी सिंध में, उनमें से आपकी वैकेंसीज़ नहीं काटी जाएंगी, क्योंकि रिक्रूटमेंट Policy में भी ये वाज़ेह लिखा हुआ है जो कि आपने ख़ुद देखा। उसके बाद इस वक्त जे ई एस टीज़ के मेरिट लिस्ट पर काम हो रहा है और पी एस टीज़ के मेरिट लिस्ट पर भी काम हो रहा है। इस दफ़ा बी एड कंपलसरी नहीं था। बी एड जिन लोगों का फोर इयर्स का बी एड है उनको फोर मार्क्स मिलेंगे, जिनका टू इयर्स का बी एड है उनको दो मार्क्स मिलेंगे, जिनका वन ईयर यानी वन पॉइंट फाइव ईयर्स उनको टू मार्क्स मिलेंगे और एक बी एड होता है एक साल का तो उनको जो है वो वन यानी मार्क मिलेगा। तो ये आपको तब मिलेंगे जब आपके पासिंग मार्क हैं। कोई इस तरह का आदमी हो जो कहे कि मेरे फिफ्टी फोर मार्क्स हैं, मुझे एक मार्क इजाफी देकर बीएड का मुझे पास करार दिया जाए, तो इस तरह नहीं होगा। अगर आपके पासिंग मार्क्स हैं तो उसके बाद जो है वो आपको एक मार्क मिल सकता है। तो इस वीडियो बनाने का मकसद ये है कि काफ़ी हमारे बहन भाई हैं जो कि परेशान हैं और उनको नहीं पता कि ये प्रोसेस क्यों रोका गया है। तो रोका इसलिए गया है कि सिकंदर अली जतोई जो कि पेटे अलिफ के हेड हैं, जो कि यूनियन के हेड हैं सखर में, उन्होंने केस किया है और उन्होंने कहा कि फ़िफ़्टी परसेंट वैकेंसीज़ हमको दी जाएँ, तो इंशाअल्लाह हमारे जो गवर्नमेंट साइड की जो है पार्टी वो भी अपने दलाइल देगी। और उम्मीद ये है क्योंकि सेक्रेटरी साहब वो कहते हैं कि पी एस टीज़ को फोर्टीन स्केल मिल गया है और वो ऑलरेडी फोर्टीनथ में आएंगे तो उनकी सैलरी जो है वो ख़ुद से बढ़ जाएगी। तो वो बात तो एक ही है कि आप फोर्टीनथ स्केल में पी एस टी हों या आप फोर्टीनथ स्केल में जे ई एस टी हों। तो सेक्रेटरी साहब की जो है वो सोच थी वो ये थी कि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट आएँ। और अगर ऐसा होता है, अगर fifty fifty percent P S Ts को जे ई एस टी किया जाता है तो सीट डिक्रीज़ होंगी। अगर सीट डिक्रीज़ होती हैं तो हमारे जो जे ई एस टीज़ हैं उनमें से फिफ्टी परसेंट को एच एस टी किया जाता है, तो वहाँ पे बहुत सारी वैकेंसीज बची हुई हैं, क्योंकि पिछले साल जो है वो कितने हज़ारों की तादाद में जे ई एस टी थे जो कि अब एच एस टी बने हैं, तो उनकी वैकेंसीज बची हैं। तो गवर्नमेंट को चाहिए कि उनकी वैकेंसीज को मर्ज किया जाए यानी जे ई एस टीज़ में, ताकि जे ई एस टीज़ की जो वैकेंसी पोजीशन है वो कम ना हो। दोस्तों अगरि तव्हां सम्झो था त असांजे यूट्यूब चैनल तां अव्हांखे कुझु ॼाण थो मिले त काइंडली असांजे यूट्यूब चैनल खे सब्सक्राइब कयो ऐं दोस्तनि ताईं पहुचायो त जीअं असां वध खां वध दोस्तनि ताईं पहुची सघूं। Thank you.